Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
नमस्कार फ्रेंड, जैसे कि मैं आपका मित्र बोल रहा हूं और स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल्स पे। और आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपके पास MPEG4 setup box है तो आप MPEG4 setup box में कैसे आप उसमें वाईफाई रिसीवर लगा सकते हैं और उसमें कौन सा वाईफाई रिसीवर आपका काम करता है। तो फ्रेंड्स, आप जैसे देख सकते हैं कि मेरे पास वी जोन कंपनी का सेटअप बॉक्स है और ये मैंने वी जोन कंपनी का ये मैंने मार्केट से इसको परचेज़ किया था, तो ये मुझे पड़ा था सात आठ सौ के करीब पड़ा था, जो कि इस टाइम मार्केट में इसकी प्राइस हाई हो गई है। तो इसमें आपको कौन सा वाईफाई डोंगल लगेगा और इसको आपको कैसे इसमें लगाना पड़ेगा और कैसे इसको आप नेट वगैरह में आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं, तो उसी के बारे में आपको पूरा डिटेल्स लेके आया हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहें और जाने कि कैसे आपको इसमें वाईफाई डोंगल लगेगा और कौन सा मॉडल आपकी इसमें लगेगा, तो उसी के बारे में आपको पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे पास ये वाला वाईफाई डोंगल है और ये मैं आपसे पास में दिखाने की कोशिश करूँगा कि आप देख सकते हैं कि कौन सा मॉडल का वाईफाई डोंगल लगा है। ये आप देख सकते हैं कि इस कंपनी का मेरे पास वाईफाई रिसीवर है और वाईफाई डोंगल भी आप बोल सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे से सपोर्ट करता है, काफ़ी छोटा है और इसकी रेंज भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इसको सबसे पहले क्या करना, आपका जो यूएसबी पोर्ट होगा, आप जैसे देख सकते हैं कि ये यूएसबी पोर्ट ये है और एक यूएसबी पोर्ट मेरे बॉक्स के पीछे दिया हुआ है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा, यहाँ पर दिया हुआ है। और ये एचडीएमआई का हो गया और ये एंटीना का हो गया और ये एडाप्टर ऑडियो वीडियो का हो गया। तो ये आप जैसे देख सकते हैं कि इसको मैं सबसे फ्रंट में लगाऊंगा, तो इसको मैं आगे लगा लगा के आपको बताऊंगा कि इसको वाईफाई कैसे आपको चालू करना है। तो आप जैसे देख सकते हैं कि इसमें मैं इसको लगा देता हूँ, तो ये आप देख सकते हैं कि जैसे इसमें लगाने के बाद इसमें एक लाइट जलने लगी है। तो आप जैसे देख सकते हैं इसमें ब्लू लाइट जलने लगी है वाईफाई रिसीवर में। और टीवी स्क्रीन की ओर मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आपको कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले आपको इस तरह से रहेगा होम चैनल्स का, और इसके बाद आपको अपने मोबाइल से हॉट स्पॉट को ऑन कर देना है। और जैसे ही मोबाइल से आप हॉट स्पॉट को ऑन करेंगे तो इस तरह से आपको मेनू खुलो खुलेगा आपका। तो आपके मेनू में आपको किस में आना है, तो आपका सबसे पहले इंस्टॉल आता है, तो इंस्टॉल में नहीं आके आपको सिस्टम सेटिंग्स में आना है। ये आप ऐसे देख सकते हैं कि सिस्टम सेटिंग्स में आना है और सिस्टम सेटिंग में आने के बाद आपको नेटवर्क सेटिंग में आना है। आप जैसे देख सकते हैं कि इसमें नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन है, तो मैंने जैसे नेटवर्क सेटिंग में पहुंच चुका हूं और इसमें जैसे ही आप ओके करेंगे तो इस तरह से कुछ ऑप्शन आपके इसमें बताएगा, आप जैसे देख सकते हैं। और इसमें इसके बाद आपको क्या करना है, अपने रिमोट से आपको ग्रीन बटन प्रेस करना है। ये आप जैसे देख सकते हैं कि ग्रीन बटन प्रेस करने के लिए दिया है और इसमें जैसे ही आप इस ग्रीन बटन को प्रेस करेंगे तो इसमें स्कैन करेगा और स्कैन करने के बाद इसमें आप देख सकते हैं कि जो मेरा सेट है, मोबाइल का सेट जो है, तो वो सेट इसमें कनेक्ट बता रहा है। इसमें कनेक्ट कैसे करना है मैं आपको फिर से बता देता हूँ। तो सेटअप करने के लिए आपको अपने रिमोट से ओके प्रेस करना है और जैसे ही आप ओके प्रेस करेंगे तो आपका इसमें मोबाइल का मॉडल नंबर बता देगा और आईपी एड्रेस बता देगा, एम सी आर एड्रेस बता देगा और क्वालिटी बता देगा कि आपका सिग्नल क्वालिटी कितना पा रहा है और कितना करेक्ट पा रहा है। तो इसमें आपको करना क्या है कि यदि आप पासवर्ड डाल के रखे हैं तो आपको इसमें पासवर्ड में आना है और पासवर्ड में जैसे ही आएंगे तो आपको इसको सबसे पहले डिस्कनेक्ट कर देता हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया है। तो इसमें जैसे ही आप ओके करेंगे इसमें, तो ये आप जैसे देख सकते हैं कि इसमें आपका जो है तो इसमें आपको ओके करना है और ये जैसे ही ओके करेंगे तो मेरा पासवर्ड जो मैंने डाल के रखा है तो आप जैसे देख सकते हैं कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ जीरो तक मैंने डाल के रखा है पासवर्ड को और इसको मैं सेव कर दूंगा। तो ऐसे आपको पासवर्ड डाल के सेव कर देना है और सेव करने के बाद आपको नीचे आना है, जो आपका सेव का ऑप्शन दिख रहा है तो इसमें आपको ऐसे ओके कर देना है और इसके बाद आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपका कनेक्टिंग ऊपर होने लगेगा और जैसे ही कनेक्ट हो जाएगा तो आपका राइट का चिन्ह बन जाएगा। तो अभी ये मेरा कनेक्ट हो रहा है। तो इस तरह से आपको वाईफाई को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर देना है। तो आप इसमें देख सकते हैं जैसे कि राइट का चिन्ह यहाँ बस लग चुका है आपका वाईफाई रिसीवर में कि मेरा नेट प्रॉपर तरीके से पकड़ रहा है और कितनी टावर पकड़ रहा है। तो आप बगल में देख सकते हैं कि फुल टावर पकड़ रहा है और इसमें आपको देखना भी है तो आप इसमें डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं और इसको देख भी सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से अपने MPEG4 Set top box को आप वाईफाई रिसीवर से कनेक्ट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स बस इतना ही आपको अपडेट देना था। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना ऐसे लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। तो वीडियो देखने के सभी मित्रों का मेरा बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।